Hello बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका जो आपको यहाँ पर मिली हुई है भरने के लिए अंग्रेजी कक्षा 7 की 2023-24 का हम यहाँ पर हल देखने वाले हैं। कक्षा 7 विषय अंग्रेजी पाठ 13 जिसका नाम है वन वर्ड यहाँ वन वे टिकट 2। हमने संपूर्ण पुस्तक का यहाँ पर हल कराया हुआ है। कक्षा 7 की सभी पुस्तकें यहाँ पर अपलोड कर दी गई हैं। तो आपको किस प्रकार इसे देखना है तो लास्ट में आपको पता चल जाएगा। वीडियो को एंड तक देखिए अच्छे से, तो आपको पीडीएफ भी यहाँ पर सभी बताया जाएगा किस प्रकार से डाउनलोड करने हैं। तो यहाँ पर पहले हम इसको देख लेते हैं। पार्ट यहाँ पर दिया गया है 13 जिसका नाम है वन वे टिकट 2। ठीक है, तो आइए इसको देखते हैं। तो पहले यहाँ पर ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं, इनको देखिए। तो यहाँ पर लिखा है सही विकल्प चुनकर लिखें। How many friends went to the fair, यानी मेले में कितने मित्र गए थे। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं 4, 5, 6, 7। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 5 मित्र गए थे मेला घूमने। When will they reach home, यानी वे घर कब पहुँचे। तो ऑप्शन दिए गए हैं 10, 10:30, 11 या 11:30। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 11:30 बजे। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये दोनों का ऑप्शन था आपका, एक का था यहाँ पर बी और एक का था डी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया हमारा 3, 4, 5 के देखेंगे हम। तो यहाँ पर लिखा है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक या दो शब्दों में लिखने हैं। तो देखिए, what was the cost of each ticket, यानी प्रत्येक टिकट का मूल्य कितना था। तो यहाँ पर लिख देंगे 3 रुपीज़, यानी 3 रुपये। What did children opt to eat, यानी क्या खाने के लिए ऑप्शन दिए गए थे। तो स्नैक्स, जलेबी, भजिया एंड कुल्फ़ी, ये चीज़ें खाने के लिए थीं। अगला है, अगला क्वेश्चन दिया गया पांचवा, देखिए क्या लिखा है। तो इसको भी देखिए, राइट पास्ट टेंस ऑफ, यानी पास्ट टेंस लिखना है। तो कीप का लिखेंगे केप्ट, डेकोरेट का लिखेंगे डेकोरेटेड। तो इसमें एक ई कम कर लेंगे और टी लगा देंगे और इसमें आपको लास्ट में केवल डी लगा देना है। तो इस प्रकार से आपका ये दोनों बन जाएगा। अच्छे से लिख लीजिए इनको। अगला क्वेश्चन ये लिखा है हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया है। देखिए, तो यहाँ पर लिखा है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में लिखने हैं। तो देखिए, how many money did they need for their return journey, यानी उन्हें लौटने के लिए कितने रुपयों की आवश्यकता है। तो they needed 15 rupee for their return journey, यानी उन्हें लौटने के लिए 15 रुपयों की ज़रूरत है।
ये रहा क्वेश्चन नंबर 8, तो पढ़ते हैं इसे। व्हाई डिड कृष्ण या Krishna call the train ride a joy journey, यहाँ पर राइड, तो यहाँ पर क्यों कहा उसने? तो because the train looks like a caterpillar, क्योंकि जो यहाँ पर ट्रेन थी वो केवल किस प्रकार की दिख रही थी? कैटरपिलर के समान, यानी यहाँ पर इल्ली के समान। अगला क्वेश्चन है हुज हैड सेव्ड 10 रुपीज़, यानी 10 रुपये किसने बचाए? तो यहाँ पर लिखेंगे Krishna, Krishna had saved 10 rupees. अगला क्वेश्चन, तो ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन 10, what did Gittu say at about 11 o'clock in the night? तो इसका लिखेंगे let's go and rest somewhere and we can leave by the first bus in the morning. तो चलो हम कहीं आराम करते हैं और हम सुबह की जो पहली बस होगी मॉर्निंग की, हम उससे निकल के घर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 11 क्या दिया गया है देखिए, तो यहाँ पर दिया गया है write the following sentence using full stop, यानी यहाँ पर इस प्रकार की जो वाक्य दिया गया है यहाँ पर, इसमें हमें full stop, capital, क्वेश्चन mark सभी का प्रयोग करना है और इसको अच्छे से लिखना है। तो देखिए किस प्रकार से लिखेंगे हम, तो इसका आंसर देखिए इस प्रकार से लिखेंगे, अच्छे से देखते चलिए। तो यहाँ पर लिखेंगे Kisto, that's is true, that's true, it will be difficult to trace anyone who gets lost, can we eat something before we go for the ride. तो उसने कहा यह सही है, बहुत कठिन होगा उसे ढूंढना जो यहाँ पर खो जाएगा, क्या हम राइड शुरू करने से पहले कुछ खा लें? तो यह उसने कहा था किसने, तो यहाँ पर ये हो जाएगा। इसके बाद ये देखिए अगला, तो अगला दिया है क्वेश्चन नंबर आपका 12 है। तो यहाँ पर लिखा है which ride would you like to have in the fair, a caterpillar ride और अ मैरी गो राइड भाई। तो इनमें से आपको कौन सा अच्छा लगा यहाँ पर फेयर में, यहाँ पर ये कैटरपिलर राइडिंग या फिर मेरी गो राइड, यहाँ पर गो राउंड राइड। तो इसका लिखेंगे हम, यहाँ पर लिखेंगे हमें अच्छा लगा था यहाँ पर ये वाला, तो इसको देखेंगे। तो यहाँ पर because in it the decorated horse were moving around round round and round which I liked. तो ये हो जाएंगे इसके आंसर, तो अच्छे से लिख लीजिए। तो ये क्वेश्चन नंबर हमारा 12वें का आंसर हो चुका है।
यहाँ पर। इसके बाद अगला वीडियो चलने वाला है, इसमें आपको बताया जाएगा कि एक से लेकर पंद्रह पार्ट तक के इसके हल जो हैं वो किस प्रकार से आप देखेंगे और पीडीएफ डाउनलोड करेंगे। अर्धवार्षिक पेपर भी डाल दिए गए हैं, तो उनका भी यहाँ पर किस प्रकार से आपको जाकर देखना चैनल पर, तो ये इस अगला वीडियो चलने वाला है, इसमें देख लीजिए।
पर किसी भी कक्षा की एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका जो आपको यहाँ पर मिली है दो हज़ार तेईस चौबीस में भरने के लिए सभी कक्षाओं के यहाँ पर अपलोड कर दी गई हैं।
हेलो।
कक्षा चार से लेकर आठ तक की सभी पुस्तकें, गणित, हिंदी, अंग्रेजी जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं, तो किसी भी सब्जेक्ट का यदि आपको हल चाहिए तो किस प्रकार से करेंगे संपूर्ण हल को यहाँ पर डाउनलोड और यहाँ पर देखेंगे वीडियो। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर जाकर इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा, इस प्रकार से ये इस काला हो जाएगा और यहाँ पर ये घंटी दिखने लगेगी। इस पर जाके आपको दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर इसके बाद आपको यहाँ पर ये नाम दिख रहा है TAIYARI JEET, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देने लगेगा। यहाँ पर इस प्रकार से दिखाई देगा। आप में यहाँ पर जाकर क्या करना है, यहाँ पर तीसरे, यहाँ पर चौथे नंबर पर आपको दिख रहा होगा प्ले लिस्ट, यहाँ पर ये प्ले लिस्ट दिख रहा है, इस पर जाके आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपको आगे दिखाई देगा। तो यहाँ पर ये पुस्तकों के नाम आपको यहाँ पर दिखने लगेंगे। जो भी यहाँ पर पुस्तकें आपकी यहाँ पर कक्षा छः अंग्रेजी या एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका का संपूर्ण हल, ये कक्षा पाँचवीं की अंग्रेजी पुस्तिका का संपूर्ण हल है और यहाँ पर ये आठवीं, तो सभी पुस्तकों के यहाँ पर हल डाल दिया गया है। तो आप इन पर क्लिक करेंगे जैसे ही तो उस विषय के संपूर्ण पाठ यहाँ पर खुल जाएंगे। जैसे यहाँ पर हम कक्षा पाँचवीं का देखते हैं तो यहाँ पर देखिए कक्षा पाँचवीं के सभी पाठ यहाँ पर खुलकर आ गए हैं। अब इन पर आप जिस भी वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस पर आप क्लिक करेंगे और वो वीडियो प्ले हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप सभी पुस्तकों का हल देख सकते हैं।